तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज ही मैं आपको बताने वाला हूँ बहुत ही कमाल के एक नए अपडेट के बारे में, या फिर बोल सकते हैं एक नए ऐप के अपडेट के बारे में। दोस्तों जैसा कि आपको पता है, samsung galaxy के अंदर एक सेटिंग मिलती है device care के नाम से, या बोल सकते हैं बैटरी एंड device care के नाम से। दोस्तों वहां पर उस ऐप के अंदर एक नया अपडेट आया है। नए अपडेट के साथ क्या नए चेंजेस किए गए और कहां ये अपडेट मिलने वाला है, सब मैं आपको आगे बताऊंगा। आगे बढ़ने से पहले मेरे चैनल को Subscribe कर लो, नोटिफिकेशन बेल आइकन दबा दो, ताकि ऐसी नई अपडेट यार सबसे पहले आपको मिले। तो चलते हैं दोस्तों आगे। मेरा नाम सनी और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA Tech में। तो दोस्तों जैसा कि मैंने बताया, मैं आपको बताने वाला हूँ samsung के device care के नए अपडेट के बारे में। तो उसके लिए जाना है आपको अपने मोबाइल के गैलेक्सी स्टोर में। गैलेक्सी स्टोर में जाएंगे, माई अपडेट्स में जाएंगे तो आप देखेंगे आपको एक नया अपडेट मिल रहा होगा device care के अंदर। और अब device care के अंदर आप देखेंगे इस अपडेट को कब रिलीज किया गया है, 6 दिसंबर को इस अपडेट को रिलीज किया गया है और इसका साइज है 16.47 MB का। अब बात करें दोस्तों इस अपडेट में क्या नया चेंजेस किया गया है। दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे इस नए अपडेट में कोई भी नया चेंजेस नहीं किया गया, बट जब भी कोई नया अपडेट आता है दो तीन चीजें तो हमेशा उसमें सही की जाती है, बग फिक्सेस, सिक्योरिटी अपडेट और इन्हांस कुछ ना कुछ नए फीचर उसमें ऐड ऑन किए जाते हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे device care का नाम मतलब क्या है और इस device care का यूज क्या है। दोस्तों device care अगर आप इसका नाम से ही समझे तो नाम से समझ में आएगा। device care मतलब कि मोबाइल को केयर करने के लिए device care का यूज होता है और इसके अंदर बहुत सारी सेटिंग्स मिलती है जिससे आप अपने मोबाइल को केयर कर सकते हैं। तो इसके लिए मैंने ऑलरेडी भी बहुत सारी वीडियो बना रखी है, फिर भी आपको थोड़ा थोड़ा सा यहाँ पर मैं आपको रिव्यू दे दूंगा। तो सबसे पहले आपको कर लेना है इसको अपडेट। अपडेट करने के बाद यहाँ पर हम कर लेते हैं इसको ओपन। तो इसको कर लेते हैं ओपन। जैसे ही आप ओपन करेंगे तो ये आपको ले जाएगा यहाँ पर device care के अंदर। सबसे पहले ही आपको मिलेगा यहाँ पर डिवाइस चेक का। यहाँ पर अगर आपके पास गुड लिखा नहीं आ रहा, मतलब कि आपके डिवाइस में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम है, तो आपको उसको ऑप्टिमाइज now पे क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप ऑप्टिमाइज पे क्लिक करेंगे तो इतनी सारी चीजें ऑटोमेटिकली ऑफ कर देगा, जिससे आपकी मोबाइल की थोड़ी स्पीड, जैसे कि आप देखते हैं पहले क्या था, अब ये ग्रेड पे आ चुका है। अब यहाँ पर आप बात करें ऊपर की तरफ, यहाँ पर आपको दिखेगा मंथ आपका डेली ग्राफ और या क्या क्या चीजें आपके मोबाइल में इशू डिटेक्टेड हो रहे थे सब मिल जाएगा। कब कब आपके मोबाइल को रीस्टार्ट की जरूरत है, कब क्या चीजें, सारी डिटेल आपको यहाँ पर मिल जाएगी। उसके बाद बात करें यहाँ थ्री डॉट्स पे, यहाँ सेटिंग्स पे जाएंगे तो उसकी सेटिंग्स मिल जाएगी आपको। और यहाँ पर जाएंगे स्टोरेज बूस्टर, इसका एक अलग सा पार्ट है, उसको छोड़ते हैं। अब बात करें यहाँ पर बैटरी की, सबसे पहले आपको बैटरी का मिलेगा। तो यहाँ पर बैटरी से रिलेटेड जो भी डिवाइस केयर करनी हो, मतलब बैटरी से रिलेटेड जो भी केयर करनी हो सब आपको मिलेगी। जैसे power saving mode, background usage limit आपको देना हो तो यहाँ पर दे सकते हैं, कितना आपके मोबाइल चल रहा है, कितना घंटे चलता है, लास्ट सेवन <coughs> लास्ट सेवन डेज में कितनी उसकी बैटरी यूजेज हुई और अभी करेंटली कितनी बैटरी यूजेज हुई, सारी ऐप्स की डिटेल्स, कब कब हुआ, सब डिटेल्स आप यहाँ पर एक एक करके ही पूरी तरीके से अच्छे से उसका एनालिसिस कर सकते हैं। और कुछ प्रॉब्लम हो तो आप डायरेक्टली उसको एनालाइज यहाँ पर कर पाएंगे। उसके बाद आएगा मोर बैटरी सेटिंग। ये बैटरी से रिलेटेड बहुत अच्छी सेटिंग्स है, आपको सबको ऑन कर लेना है। Aesthetic battery, show battery percent, show charging information, fast charging, protect battery, इन सबको आप एक्टिवेट कर लेंगे तो आपकी बैटरी की लाइफ थोड़ी सी बढ़ जाएगी।
उसके बाद बात करें नीचे आएंगे स्टोरेज वाला ऑप्शन। स्टोरेज में जितना भी रिलेटेड आपकी स्टोरेज है, स्टोरेज से रिलेटेड सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी। भैया कहाँ कहाँ आपने वेस्टेज कर रखा है, कितनी डेटा इमेज है, कितना वीडियोस की है, कितना ऑडियो फाइल है, कितनी डॉक्यूमेंट, कितनी इंस्टॉल फाइल्स, सारा कुछ आपको सब यहाँ पर मिल जाएगा। नीचे की तरफ आएंगे तो सबसे ज़्यादा ऐप कैचेस, किसने सबसे ज़्यादा आपके मोबाइल में ऐप कैच कर रखा है, samsung इंटरनेट बीटा ने, इंस्टाग्राम ने, फोटोज़ ने, एंड then ये सारी ऐप्स आपको एक एक करके विजिबल हो जाएंगी। <clears throat> अनयूज्ड ऐप, जो कि मतलब ये आपको एक अच्छे से एनालिस करने को बताता है कि इन सबको आपने यूज़ भी नहीं करा और इतनी सारी आपके मोबाइल की मेमोरी या रैम खा रही है, हम सबको अनइंस्टॉल कर सकते हैं। यूट्यूब क्रिएट्स, ये सब मेरे सारे ऐप्स मेरे पास इंस्टॉल हैं जो कि यूज़ नहीं करे हुए हैं फिर भी है, तो आप उसको अनइंस्टॉल कर दीजिए। आपकी, आपकी एट जी बी की स्पेस यहाँ पर बढ़ जाएगी। डुप्लीकेट इमेजेस हैं, कितनी सारी डुप्लीकेट वीडियोज़ हैं, सब आप यहाँ से डिलीट कर दिए, इतना आपको बढ़ जाएगा। लार्ज फाइलें हैं, ये सब डिलीट कर दिए, मतलब आपको सजेस्ट करता है स्टोरेज से रिलेटेड। <clears throat> उसके बाद बात करें नीचे मेमोरी। मेमोरी मतलब कि रैम, ये रैम का काम करता है। तो जितने भी आपके पास फालतू की रैम की दिक्कत हो रही है, सब यहाँ पर आप क्लीन नाउ पे क्लिक करें, आपकी रैम यहाँ पर थोड़ी बहुत बढ़ जाएगी और स्पीड आपकी थोड़ी बहुत बढ़ जाएगी। जहाँ जहाँ स्पीड आप देख रहे होंगे क्लीनिंग करेगा और स्पीड आपकी यहाँ पर बढ़ जाएगी। अब मेमोरी के अंदर आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, मेमोरी रेसिडेंट्स ऐप, मतलब कि इन ऐप्स को कोई दिक्कत ना हो और ये ऑटोमेटिक चलती रहे, तो आप यहाँ पर कर देंगे और वो चलती रहेगी। ऐसे ही आएगा नीचे मेमोरी एक्सीलेंट्स ऐप, एक्सक्लूड्स ऐप, जो भी ऐप्स यहाँ डालेंगे वो ऑटोमेटिक चलती रहेगी, उसमें रैम की प्रॉब्लम नहीं आएगी। रैम प्लस, इसमें कोई रैम एड ऑन करना हो आप इंटरनल स्टोरेज से रैम को यहाँ पर डाल सकते हैं। उसके बाद है मेन अच्छा फीचर नो थ्रेट फाउंड, ये बहुत अच्छा फीचर है। आपको इसको स्कैन नाउ पे क्लिक करते रहना है। ये क्या करता है, पूरी डिवाइस की सारी आपकी ऐप्स को स्कैन करेगा और जो भी कुछ आपको इशू होगा तो बता देगा कि इस ऐप में इतना इशू है, उस ऐप में बहुत इशू है, सब आपको यहाँ पर चेक कर देगा। जितनी ज़्यादा ऐप्स होंगी उतना ज़्यादा टाइम लेगा, तो आपको उसको होने देना है। तो कोई भी थ्रेड फाउंड नहीं होगा तो आपको बता देगा यहाँ पर कोई भी आपका इशू नहीं है, नहीं तो कोई इशू होता तो आपको यहाँ बता देता है। उसके बाद यहाँ पर आएंगे अल्ट्रा डाटा सेविंग मोड, ये भी एक अलग ऐप है, तो इसके लिए मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखी है जिसका लिंक मैं दे दूंगा, जाके आप देख सकते हैं। यहाँ पर आएंगे एडिशनल केयर में ऑटो ऑप्टिमाइजेशन, जो कि बहुत ही शानदार फीचर है, आपको इसको क्लिक करके रखना है। इसमें क्या होगा, जब उसको लगेगा कि आपके मोबाइल में कुछ प्रॉब्लम आ रही है, ऑटोमेटिक उसको रिस्टार्ट कर लेगा और आपकी प्रॉब्लम थोड़ी बहुत सॉल्व कर देगा। यहाँ आपको सजेस्ट करता है कि आपको सॉफ्टवेयर अपडेट करना चाहिए। डायग्नोसिस अपने मोबाइल को तो पूरी तरह से चेक करने के लिए काम आता है, आप यहाँ पर पूरी चेक कर सकते हैं। और ये मेंटेन मोड बहुत ही शानदार है, अगर आप मेंटेन मोड को ऑन करके किसी को मोबाइल दे देंगे तो वो क्या होगा, सिर्फ नॉर्मल चीज़ें यूज़ कर पाएगा, आपके लिए ऐप्स ना आपकी कोई भी डेटा को यूज़ कर सकता है जब तक कि आपको उसका पासवर्ड पता ना हो। तो ये पूरी तरीके से काम करता है और बहुत ही शानदार ये device care है, इसके बारे में मैंने आपको बता दिया। उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी।
तो थैंक यू सो मच. तो उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज like जरूर करें, और आपको लगता है कुछ कमी है मेरी वीडियो में तो मुझे डिसलाइक भी कर सकते हैं, या फिर अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी, आप डायरेक्टली कमेंट करके पूछ सकते हैं, या फिर आप डायरेक्टली इंस्टाग्राम फेसबुक पर डीएम करके ही पूछ सकते हैं। और सबसे जरूरी चीज, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया है तो प्लीज यार चैनल को Subscribe कर लो, नोटिफिकेशन बेल आइकन दबा दो, और साथ में मुझे व्हाट्सएप भी फॉलो कर लेना ताकि ऐसी नई अपडेट यार सबसे पहले आपको मिले। तो थैंक यू.